What is the verb of incomplete predication? या verb का compliment क्या है? या फिर इस question को इस तरह से भी पूछ सकते हैं कि incomplete verb क्या है? इनकुलेट टॉपिक को मैंने एक शॉर्ट वीडियो में भी explain करने की कोशिश की है बट आज मैं इसे फिर दोबारा explain करना चाहती हूँ टीटेल में Then, why late? Let's begin But before then, as is well, नमस्ते मैं हूँ सुबलक्षमि गोश्वामी और मेरे चैनल Intimate Viewpoint में आपका स्वागत है इन तीनों questions का आंसर एक ही वीडियो में मिल जाएंगे पहले इस sentence को पढ़ो Every morning is a gift ये एक complete meaningful sentence है इस sentence में every morning subject है is linking verb है and a gift ये compliment है अब इसे यहाँ compliment क्यों कहा गया है Compliment का meaning होता है पूरक्षमि यानि किसी चीज़ को पूरा करने वाला ये जो sentence है Every morning is a gift हाँ verb यानि is अकेले दम पर एक complete meaning create नहीं कर पा रहा है जब तक कि उसमें a gift ना जोडा जाए यानि ये verb का compliment है यानि पूरक है तो यहाँ तक आप समझ चुके हो कि compliment क्या है अब आगे बढ़ते हैं अब यहाँ देखो इस यानि verb ये अकेले दम पर एक complete meaning नहीं दे पा रहा है तो ये हो गया incomplete verb या above of incomplete prediction अब मैं कुछ और अब ये एक complete sense दे रहा है इसलिए इसे कहेंगे compliment of the verb या verb का compliment अब अगर इस whole thing को sentence में define करना चाहे तो हम इस तरह से कर सकते हैं वावव in complete prediction वो verb होता है जिसे predicate को complete करने के लिए एक word या एक phrase की जरूरत पड़ती है ताकि sentence complete sense दे सके और जो word या phrase predicate को complete करने में मदद करती है उसे कहते है compliment of the verb अब ये explanation तो complete हो चुकी है बट मुझे कैसे पता चलेगा कि आपको समझ में आया है की नहीं comment करो then let's meet again in the next video with a new topic till then, bye